नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में जानेंगे तुलसी का कब सेवन नहीं करना चाहिए और किस तरह से इसका सेवन नहीं करना चाहिए ताकि इसके हम हानिकारक प्रभाव से बच सकें। आज तक आपने सुना होगा कि तुलसी बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर होती है, चमत्कारिक गुणों से भरपूर होती है और इसका सेवन करने से हमें बहुत सारी बीमारियों से छुटकारा भी मिलता है, जो कि सही भी है। लेकिन क्या आप जानते हैं इसका कब सेवन करने से और किस तरह से सेवन करने से ये कई बार हमारे लिए हानिकारक भी हो सकती है? तो ऐसी तमाम जानकारियाँ इस वीडियो में मैं आज आपको देने वाली हूँ। जैसे कि तुलसी में बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं, जिनमें से एक पारा भी है जिसे हम पारद कहते हैं, और पारद हमारे शरीर के लिए जहर के समान होता है। लेकिन तुलसी में यह बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है, तो कम मात्रा में पारा भी हमारे शरीर के लिए औषधीय गुणों से भरपूर होता है। लेकिन यदि आप तुलसी को चबा कर खाते हैं तो चबाने से क्या होता है, हमारे दांतों में अगर गलती से तुलसी का पत्ता फंसा रह जाता है तो इसमें जो पारा है, पारा हमारे दांतों के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है, जिससे हमारे दांत सड़ सकते हैं, कीड़े भी लग सकते हैं। इसलिए तुलसी को कभी भी चबा चबा कर नहीं खाना चाहिए, इसको छोटे छोटे टुकड़ों में करके पानी से निगल जाना चाहिए। दूसरा, आयुर्वेद में तुलसी और दूध का वैर बताया गया है। कभी भी तुलसी को दूध में उबाल करके इसका सेवन नहीं करना चाहिए या दूध वाली चाय में डाल करके इसको नहीं पीना चाहिए। आप दूध का सेवन करते हैं तो आपको एक घंटे तक तुलसी नहीं खानी चाहिए। यदि आपने तुलसी का सेवन किया हुआ है तो आपको दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। दही के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं, पानी में उबाल करके आप ले सकते हैं या काढ़े वाली चाय में भी डाल करके आप इसका सेवन कर सकते हैं। तीसरा, सूर्य अस्त होने के बाद आपको तुलसी का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि सूरज ढलने के बाद यदि आप तुलसी का सेवन करते हैं तो लिवर में गर्मी बढ़ जाती है, इससे आपको भूख लगना कम होती चली जाती है। ऐसी ही तमाम जानकारियों को जानने के लिए जुड़े रहे मेरे चैनल के साथ। आज इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।